दोस्तों नमस्कार, फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस आर्टिकल में आई खबर के अनुसार आप देख सकते हैं कि Sahara India payment refund news, Sahara India की कंपनियों में निवेश करने वाले उम्मीदवारों के लिए जरूरी खबर है। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी के द्वारा सहारा ग्रुप के द्वारा संचालित की जाने वाली कंपनियों को एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए की राशि का रिफंड किया गया है। रिफंड करने के पश्चात निवेशकों को वापस करने के लिए खोले गए रीपेमेंट बैंक खातों में रिफंड के द्वारा प्राप्त राशि कुल मिलाकर चौबीस हजार करोड़ रुपए एकत्रित हो चुका चुकी है। सेबी द्वारा प्राप्त जानकारी के अनुसार माना गया है कि वर्ष 2012 में उच्च न्यायालय के आदेश के अनुसार सहारा की कंपनियों में निवेश करने वाले उम्मीदवारों को लगभग तीन करोड़ निवेशकों को ब्याज सहित पैसा वापस करने के लिए कहा गया था, लेकिन इन कंपनियों में निवेश करने वाले उम्मीदवारों द्वारा प्राप्त जानकारी के अनुसार वर्ष 2021-22 सहारा इंडिया payment refund में कुल राशि नौ करोड़ रुपए ही बड़ी बढ़ी है। वहीं सेबी सहारा रिफंड खातों में शेष राशि इस दौरान एक हज़ार पाँच सौ पंद्रह करोड़ रुपए बढ़ी है। प्रतिभूत एवं विनिमय बोर्ड सेबी के द्वारा प्राप्त वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार कहा गया है कि 31 मार्च 2012 तक सहारा ग्रुप को उन्नीस हज़ार छः सौ पचास आवेदन ही प्राप्त हुए थे, जिसमें रिफंड की गई राशि के केवल बयासी दशमलव तीन एक करोड़ रुपए ही शामिल थे। इसमें से हिसार ग्रुप के द्वारा आवेदन करने वाले उम्मीदवारों को सत्रह हज़ार पाँच सौ छब्बीस उम्मीदवारों को कुल मिलाकर सड़सठ करोड़ की राशि को रिफंड किया गया है, जिसके तहत अभी तक कुल मिलाकर एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए की राशि रिफंड की की जा चुकी है। इससे पहले उच्च न्यायालय को सेबी ने जानकारी देते हुए कहा था कि 31 मार्च 2021 को सहारा ग्रुप के द्वारा संचालित की जाने वाली कंपनियों में एक सौ उनतीस करोड़ रुपए की राशि का रिफंड किया गया है। सेबी के द्वारा प्राप्त जानकारी के अनुसार उच्च न्यायालय के आदेश का पालन करते हुए 30 मार्च 2022 तक सहारा ग्रुप के द्वारा संचालित की जाने वाली कंपनियों के द्वारा कुल मिलाकर पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार पाँच सौ सात करोड़ रुपए की वसूली की गई है। सहारा के द्वारा संचालित की जाने वाली कंपनियों में निवेशकों द्वारा प्राप्त जानकारी के अनुसार सेबी ने पाया कि Sahara India real estate corporation limited और सहारा housing investment corporation limited ने ओएफसीडी में लगभग दो करोड़ से अधिक उम्मीदवारों की रिफंड राशि को लगभग चौबीस हजार करोड़ रुपए की राशि जुटाई गई है। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड के द्वारा सहारा के द्वारा संचालित की जाने वाली कंपनियों में निवेश की जाने वाली राशि को सभी उम्मीदवारों को पंद्रह परसेंट ब्याज के साथ पैसा वापस करने के आदेश दिया गया था। पर समय के साथ साथ ही उच्च न्यायालय और सेबी दोनों ही इस मामले को मनी लॉन्ड्रिंग की तरह लेने सहारा ग्रुप के चेयरमैन को सुप्रीम कोर्ट के आदेश अनुसार छब्बीस जनवरी दो हज़ार चौदह को गिरफ्तार किया गया था। चेयरमैन के गिरफ्तार होने के पश्चात ईडी के द्वारा दो हज़ार नवंबर 2017 में सहारा ग्रुप के द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज किया गया है। इस तरह मनी लॉन्ड्रिंग के केस में सहारा ग्रुप की कंपनियों को पूरी तरह से सुप्रीम कोर्ट के द्वारा शिकंजे में ले लिया गया है और सहारा ग्रुप के द्वारा निवेशकों का पता नहीं लगाने के कारण रिफंड राशि का भी पता नहीं लगाया गया, जिससे अदालत के द्वारा प्राप्त जानकारी के अनुसार दौलत राय को जेल भेज दिया गया। सहारा ग्रुप के चेयरमैन दो वर्ष से अधिक समय जेल में काट चुके हैं और अब वह 2017 में परोल पर हैं। पहली बार उन्हें मां के अंतिम संस्कार पर परोल पर रखा गया था। सहारा के द्वारा आरोप लगाया गया था कि पच्चीस हजार करोड़ रुपए की रिफंड राशि सेबी के पास।